तो डिफरेंट फॉंस ऑफ एक्वेशन अफ लाइन हम लोग देखा था तो हमने स्लोग पॉइंट फॉंस के फॉंस के पहले हमें स्टैंडर्ड जो लाइन से हमारी उनका एक्वेशन देखना चाहिए इकला । चन्राट मतलब क्या क्या एकए एक्वेशन फ्सेश्स अंः ग्याद फिर एक्वेशन फ्सेशन अफ लां य छैमेशन उस्टै्ट कैस फिर एक्वेशन अफलाये ऌ द्यालां वज्वान लो 먼저 है जो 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 स döक फैंट is हम ऐसे कर एंटेट पैस पीसबनना ज है करेंट जो आपके पास एक से होजे निकाल से हैं довольно जरी बाँ का SOAT हम लोग जब किसी और लाईन का इक्वेशन निकालते तो उसके लिए रेठरस्या अहमारे पास एक सेसे शोवागहि अब आप मुझे खुद x-axis का equation निकर ला है तो मैं क्या चीज़ देखूंगा अगर x-axis के उपर के सारे points को अगर आप observe करेंगे जितनी भी points है तो सबके quadrants कैसे होते 1,0, 2,0, इसका quadrants 3,0, इधर क्या है 0,0, इधर क्या है minus 1,0, इधर क्या है minus 2,0 क्या common दिखाए जरे आपको x-axis दूपर के सारे points है, y-coordinate 0, अच्छा मुझे पते हैं, इस line को with reference to this coordinate axis, कोई और ऐसी line है जिसका y-coordinate 0 है कोई है ऐसा, नहीं है, तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर सिफ एक ही line इस characteristic को hold कर रही है, इसका मतलब वो characteristics उस line को पैचारने के लिए काम में आ सकती है, आ सकती है नहीं, तो आप लोग क्या करेंगे ते, आप लोग ने वही चीज़ अफसर की और आपने बोलते हैं, आप इसी तरीके से अगर आपको equation of y-axis देखना है, तो आपने y-axis के उपर के points के coordinates को observe किया, क्या दिखाए देरे आपको ? एक्स-coordinate 0 है, और कोई ऐसी दूसरी line नहीं है, कि जिसके सारे x-coordinate 0 हो, सिफ y-axis है, तो आपको पता चल गया है कि वही है, यह characteristic सिफ y-axis को ही रागू होती है, तो आपने y-axis का equation के लिखते है, x is equals to 0, तो हमेशे याद रखेंगे कि equation of x-axis क्या होता है, y is equals to 0, equation of y-axis क्या होता है, x is equals to 0, आप बात करते हैं कि कोई line है, जो parallel है x-axis को, ठीक है, मान लेके मैंने यह line ब्रॉ की, जो की parallel है x-axis को, आप इसका coordinate है 0, 2, ठीक है, अब इस line की उपर, मतलब यह line कौन से point में से पास हो रही है, 0, 2 में से पास हो रही है, अब अगर मैं जूसरे और points की बात को, इस line की उपर के, तो मुझे बताइए, क्या observe करेंगा, कि इस line के उपर, मान लिजे, यहां पर एक point है, तो इस point का, x-axis से distance कीतना है, उतना ही, जितना ही इस point ते x-axis से distance है, और किसी भी point का, x-axis से distance मतलब, उस point का y-coordinate होता है, इसका मतब्भ यह हुआ कि इस पॉइंट का y-coordinate तो 2 है और x-coordinate ुछ और उसको में x1 बोल चाहूं पिर आपने फिर और इस लाइन के ऊपर एक और पॉइंट लिया अगे इस पॉइंट का x-axis से distance constant ही है उई है जितना इसका था है इन दोनों का मंदब इस पॉइंट का भी वाइक और होगे है और एक कॉइंट कुछ और है क्योंकि आप वाइक से डिसन बरते जा रहा है तो ऐसा अगर यह जो लाइन है यह लाइन पैरलर टो एक सेक्सिस है और इस लाइन के उपर कि आप जितनी भी पॉइंट्स लेंगे क्यों सभी पॉइंक का वाइक कॉइंट कंस्टन हे क्या कोई और आइसी डाइन है एक सेक्सिस को पैरलर की जिसका य कोई पॉइंट कॉंस्टन है लेकिन 2 हैop legitson तो है लेकिन 2 रहेगा क्या नहीं रहेगा 1.9 नाई हो सकता है 2.1 हो सकता है या फिर कुछ और हो सकता है तो य यह लाइन का मुझे अगर equation लिखना है तो कौन सी characteristic मैं use करूंगा जो यह line hold कर ली है कि इसका y coordinate constant है बात समझवारी है इस line के उपर के जितनी भी point से उपका y coordinate क्या है constant है basicly आप equation line के equation को लिखते हो मतलब क्या लिखते हो उस line के उपर के points को represent करते हो क्योंकि अगर आप क्योंकि Y coordinate 2 är fix jetzt अब मान लो कि एक और line है जो X-axis को parallel है लेकिन 0 का 1 में इसे पास हो रही है तो इस line का equation क्या हो गया Y is 1 हो गया 1 मान लेटें कि एक line है पार्लें प्रेश्च एक X-axis which is passing to this point तो अगर मुझे जनरलाइज तरीके से लिखना होगा कि equation of lying parallel to x-axis x-axis को parallel है तो उसका equation क्या होगा y-coordinate के फॉर्म में दे जाएगा y is equal to b और b क्या है जिस point में से आपकी line pass हो रही है y is equal to b मतलब y coordinate है उस point का मतलब क्या गह रहा हूँ मैं आपकी line pass हो रही है 0,b से आपकी line pass हो रही है 0,b से 0,b से अब यह सारे d अलग-अलग है तो मैंने generalization कर दिया y is equal to b मतलब क्या equation of x-axis और इस b की जगा अगर 0 आ जाता है तो equation of equation of line parallel to x-axis होगे y is equal to b और b की जगावे 0 ले गया है equation of x-axis होगे है तो मतलब है एकिए अगर equation of x-axis लिखना है या फिर equation of line parallel to x-axis लिखना है तो x equation of line parallel to x-axis लिखना है या equation of x-axis लिखना है तो y coordinate की L3 जा लिए क्योंकि y coordinate constant है उस point को पर दोगा opposite लिखना है equation of x-axis y is equal to 0 equation of line parallel to x-axis y is equal to b पर आपको क्या चाहिए अगर आपको equation of line parallel to x-axis लिखना है तो उस line जो को उपर कर सिफ एक point चाहिए कोई भी point अगर आपकी line parallel है x-axis को अगर आपकी line parallel है x-axis को और line के उपर को कोई भी point दिया हुआ है कि लाइन को कोई भी पॉइंट जिया है तो उसका वाइन कोई पॉइंट हो गए आपका एक्वेशन के लिए समझारी बाद इस सेव नरीके से अगर आपकी लाइन पैरलल तो वाइक्सिस है जैसे माननों इस पॉइंट में से पास हो रही है जो है 1,0 कि आपकी हो यदि श्र ट्रेशली पॉइंट से रहेंगे ऊनका य-क्शिसे डिस्टरस आपके मतलब इच्अ कोाजिट अगर से ओपर जाते हो तो इस पॉइंट benefits क्या मिल रहा है यापको आगर मान लेते हैं यह जिरोगोण है तो इसस पॉइंट का कॉइंट का हो गया सब्सक्राइब का पर यह जो लाइन आपकी जो लाइन वाय एक्सा को पार्लेर जो लाइन वाय एक्सेस खूंसा कॉण्रेट constant है, लिए इस line का equation क्या होगा, इस line का equation होगा, x is equal to 1, तो अगर मुझे generalization करना है, तो मैं 1 की जब ए ले लेता हूँ, तो x is equal to e क्या हो गया, equation of line parallel to y axis, रहेगी है दो चीज़े याद, equation of x axis, y is equal to 0, equation of y axis, क्यूंकि स्टांडर यह परपिटीोर स्टांडर लाइज है तो उनका एक्सिस है यह इक्स X-aCy वॉक्म्यों देदो वॉक्षा ओक क्य स्टाव ठीक है जैसे कहता हूं तो कि या रेकिए वाई डिराण पतव कर व्यots है अगर मैं कहता हूँ equation of y-axis तो x is equal to a और a क्या है x-coordinate of any point on that line समझ में आ रहा है क्या कुछ लोग आभी भी नहीं समझा equation of standard line की बात कर रहे है अब जब line standard ना हो मतलब inclined हो जिनका inclination 090 से अलग हो तो उनके equations दिखने के लिए हम लोग वो different forms इस्तमाल करते हैं अरिवाद समझें जुकल हमने देखने के लिए जिसमें पहला हमने देखा था slope point form इस form का आप कभी इस्तमाल करते हो यह form पे किसी लिए इस्तमाल हो रहा है इसका इस्तमाल कभ करेंगे जब आपके पास उस लाइन से स्लोप दिया हुआ हो उस लाइन का स्लोप पता हुआ आपको पॉइंट पता हो तो मान लेते हैं कि जिस लाइन का आपको इसका इस्तमाल करेंगे किसके लिए हैं उस लाइन का इक्विशन इखने के लिए किस लाइन का एक्वेशन जिसका स्लोप आपको पता है और लाइन के उपर का एक पॉइंट पता है तो यह आपको याद होना चीए य-y1 इसी कोष्ट एम इंटो एक्स माइनस एक्स वाद करते का आसर सम्नल गया कि पाच विगवड़े सिच्वेशन मदे लाइन से इक्वेशन दीने साथी तुमच्या जवर पाच विगवड़े फॉर्मुले दिले लिए तो पहला फॉर्मुला है श्लोप पॉइंट वाम हा इक्वेशन ओप लाइन be अब दूसरा सिच्वेशन यह है कि अगर आपके पास लाइन का स्लोप दिया हुआ है and उस line का y intercept दिया है क्या दिया है line का slope दिया है and y intercept दिया है उस y intercept को किससे denote किया जा रहा है c से तो line का equation दिखने का formula क्या आ जाता है y equals to mx plus c ये दोनों भी याद रहने चाहिए ये ऐसा मान लीजिए हमार ले formula है line का equation लिखने के लिए इन दो different situations के अंदर अब बात करते है two point form की कौन से आले तीसरा form है two point form नाम से ही पता चल रहा है क्या पता चल रहा है दो points अगर किसी line की उपर के दो points दिये है किसी line की उपर के दो points दिये है और आपको कहा जा रहा है कि वहिया उस line का equation लिखी है मंदर जोपन उगले आदिना हाथ काड़ दे यूदे सुले देवाची किर्न तुझे उर्थी लपुनों के देवसे दे जोपी को संपरवत्त करन तुला इसे किया होगा आप टूपॉंट को आप सब्सक्राइब करना यह जिस लाइन का इक्वेशन लिखने जा रहे हूं सिवाइब के दो पॉइंट्स आपको पता है सब्सक्राइब लाइन और यह करेंगि है समÝारी बात तो मेरे पास एक लाइन है और यह उप्रश्थ से एक पैंड इक सब्सक्ति आется बाइवर् केव है प्रश्थ लोगा लाइन के उपर तो मैंने इस जन्दल पॉइंट ले लिया आग जिसका कोडिनेट है एक्स कोमा वाइग तो आप मुझे अगर इस लाइन का इक्वीचिन इतना है तो मैं क्या करूंगा लाइन के ऊपर की दो सेग्मेंट उठाऊंगा जिनका स्लोप होगा अब कौन सी दो सेग्मेंट उठाऊंगा नहीं है एक तो जो दो गिवन पॉइंट से उनसे बनने वाइज सेग्मेंट क्योंको आपको एक कॉंस्टन देगा माला काई कर रहे हैं इसे एक लिमार्ट की बूद रहे हैं मुझे क्या करना है आप मुझे इस लाइन के स्झीन लिकेना है तो मैंने लाइन के ओपर कही ब्ले आप ले गिए लाइन के ओपर को ब्लुपर कोई पॉइंट ल हैं जन्रल पॉइं जिसका कोई डिक सोंग आए और दो पोइंट है अब आप मुझे बत रहिए है अगर मैं वहोता हूं वोगता हूं तो उसने आपको नंबर मिलेगा वेरियाबर रहे गा उसके अंदर नंबर मिलेगा क्योंकि एक एक हेवन है तो अगर मैं दो दो पॉइंट से कॉडिने तो नंबर दीनिलेगा न तो मैंने 20 अब आपको पता है कि एक ही लाइन का पी क्यूं भी इस्सा है और और तो जितना श् Celsius अब आपने पी क्यूंत का स्व्हार ले लिया या तो आ प्नव का स्लोप ले लिगा यह फिर आप अगर इसको ले लेते हो तो भी उसके अंदर आपका चरदल पॉइंट आ रहा है जो लाइन की एक्वेशन में काम आएगा अगर आप इसको लेते हो तो भी आपका जर्लल पॉइट आने वाला है कि के तुम्हाला लाइन से एक्वेशन दीताना जर्ललाइज डिमेन है यहावला लागना करते गार हमार श्लोई पॉप अप्लोफ पी आवला है कि आपके यहाच नाइंचा एक दोध बुले थे चामाते थे तोपी को रांना रही उन सांगा वालवा फ्लोफ बी क्यों ये वाईट माइट उमाइट को इस गाए लाए वाइट ना ज्रफ्शत पोले निगा पोन पी ज्माइट जालो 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 दो पॉइंट दिये है लाइन की ऊपर किये और आपको टू पॉइंट फांप का इस्तमाल करना है लाइन का एक्वेशन लिखने के लिए दो पॉइंट से इस्तमाल करना है क्या करेंगे y-y1 divided by x-1 अब इसमें और इसमें कोई फर्क है क्या कि इसमें और इसमें कोई फर्क दिखाए दे रहा है क्या कि दिखाए दे रहा है यह स्लोप ही तो है यहां पर slope डिरेक्ली दिया था यहां डिरेक्ली ना देते हैं दो पॉइंट्स दे दिये तो दो पॉइंट्स दिये तो लाइक का slope यह से निकाल दे y2-1 अपर x2-1 अगर इसी equation में x-1 को left में ले आता हूँ मतलब अगर यह किसी की याद में नहीं रहता है फॉर्मुला तो इसको याद में रखिए कि आरी बात समझ में लेकिन इसमें भी इतना कुछ मुश्किल है क्या है यह जो पीली तू लगी कि अगर ले गांगो पालती है जाता है मास्क वाले वह यह कापी दिनोंक बाल आयो रेगुलोर आया जरो ज्यान की प्राप्तेकली कंसिस्टेंसी जरुरू यह थी भाई आना जैसे खाना रोज खाना पड़ता है वैसे ही ज्यान की रोज देना पड़ेगा तभी आएगा देख लिया मैंने आप लोगा रिजल्ट स्टेट लाइंग जाब स्टेट लाइन के रिजल्ट डाल रखाए सरने ग्रूप पे तो कहा जाता है कर देश्ट जेही की निए तो कंसेट कितने समझ में आया उसके लिए देश्ट की जाओ समय रहे हैं जाओ सुदर जाओ सुदरेख इस सुद्रेख के लोगे आगे वटते तू पोइंट हो गया तो यह हो गया आपका तू पर याद रहे रहे तो यहां रहेगा कोशन सॉल्ट करें तो बिल्कुल याद रहेगा है कि इसका इसनों बाद में करें कि पहले यहां चलते हैं नंबर चार नंबर चार पर आता है आपका कि डबल इंटर्चल ठीक हैं यह सबसे बढ़ियाँ सKY डबल इंटर्चल फोड्र कि अब नाव से बता चल्ब मत्तारा है कि या मतलब क्या एक लाइन के एक इंटर्चल डे रखके क्याования क्यों कर्सें रखें मुँम्न की हैं पूसा क्या है किrix यह आए यог मालेव क्यिस्क्स आ कि इसका फ्लत तलतें यह ऊऔर । लुन भाइन को शुंकर कैसे आएगा इसका है आप्व आपके पास लाइन के उपर के दो है यहां पे दो पॉइंट्स थे नजी लेकिन उनका कहना है यहां पर भी आपको लाइन का एक्सेंटर सब्सक्राइब मतलब वो लाइन X axis वो कहां कट कर रही है अ इस मिलाइस लाइन कट कर एकसी आट एक को मा जीरो और वाइन्टेस पी यह बीमी लाइन कट वाइ एकसी एंट जिरो को मा भी में कट कर रही है वह यह पर कि उयंको दोश्री बोइन यह इस पॉइंट्स में और इस प्वाइट्स में क्या फर्क है। इस पॉइंट्स में आपके बाद दोनक दुनों होगें ते चाहिए आपकी हो सकता है यह भी लेकिन लेकिन टॉय नहीं दो आपको, तो अगर आपके पास इसका भी यह स्पेश के सिट्वेशन है, इसमें लाइन में मोझने, उन लाइन अगर आपकी इस प्रकार से हैं तो इस सिच्वेशन में कहीं और के पॉइंट दिये जाएंगे लेकिन यह जो सिच्वेशन में आपके प्सक्व भूए कि अब आपको तक पंतु है कि 4 पाई सिच्वेशन हो गया क्योंकि इसका पॉड्रेट हो गया एक को जीरो और इसका पॉड्रेट हो गया जिरो अब आपको तो पता है कि डबल इंटर्सेट फॉर्म का इस्तमाल करके आप इस लाइन का इक्विशन लिख सकते हो तो दो सिक्वेशन में रख देते हो कि अगर मैंने कहें दिए इसको एक तो इसको मृतिल मेनन पास क्या y minus 0 y1 यह है न मेरा divided by x minus x1, x1 मतलब क्या 8 तो क्या मिलता है बिटा आपको this implies this implies यह क्या बचा minus b by a यह negative वोपर दे दिया which is equals to y upon x minus 8 अब आपने क्या क्या अल्टर्नेंट हो कर दिया x minus a को इदर लेके गए divided by a is equals to y upon minus b b को इदर लेका है यह चांगला दिसर्थ नाही कि आसा दिसर्थ का चांगला लक्षा ठेवाईला नाई जांधोड़ा रियाजिमेंट करके इसको फोड़ा धंग से लिख लेए तो क्या हो रहा है बटा x by a यह negative को में left hand side में ले आए plus y by b और यह एक अंसल हो गया right hand side में आगया तो यह सुन्दर तरीके से अब दिख रहा है तो this is the equation of line where we have two intercepts given तो यह क्या है बटा x intercept मतब x के नीचे का जो भी रहेगा हो क्या रहेगा x intercept और y की नीचे जो भी रहेगा क्या रहेगा y intercept और दोरों के बीच में compulsory क्या रहेगा addition का sign और right hand side में compulsory क्या रहेगा 1 इन चीजों को याद में रखना है तो होता क्या है आप इसको ऐसी भी लेख सकते हो x upon x intercept plus y upon y intercept is equal to compulsory में 1 plus sign की compulsory में समझारी बात तो एक बार धान से रहेखेंगे हमने शुरुवात में देखाता equation of x axis equation of y axis जो अमरी standard line से equation of x axis आता है y is equal to 0 equation of y axis आता है x is equal to 0 फिर हमने देखा कि अगर हमारी line x axis को parallel है तो उसका equation आएगा y is equal to b और यह b क्या रहेगा जिस line का equation लिख रहे हो उसके उपर के किसी भी point का y coordinate रहेगा फिर हम अगर लिखते equation of line parallel to y axis तो हो क्या आएगा x is equal to a की एगा रहेगा इस line के उपर के किसी भी point का x coordinate है फिर हमने देखा slope point form इसका इस्तमाल कब किया जाता है इसका इस्तमाल तब किया जाता है जब आपके आए लाइन के उपर का h point दिया है तो line का equation कैसे लिखा जएगा इसका इस्तमाल ज़एगा और यह कैसे आता है कलमे ने बत रहता है थेता है फिर हमने देखा slope intersect form slope intersect form में क्या होता है क्या दिया हुआ है नाम देखिए slope दिया हुआ है line का y intercept दिया हुआ है इसे को हम C से दिना रधाते हैं तो line का equation क्या होगा y liputs to mx plus c थि पिर हमने देखा two point form अगर आपको लाइन का एक्विशन लिखना है तो लाइन के दो इंटरसेट दे रहे हैं मतलब ओर में एक्विशन हो कहां रही वो दे रखता था मतलब क्या दिया है एक सिंटरसेट दिया है तो अगर आतान है यह वारी वाये म्यों पालिव कि दिए और चाक्रेंडे टीन तो सीधा राइन का एक्वेशन किया होगा, x by 2 plus y by minus 3 is equals to 1. क्योंकि x intercept 2 बोला था, y intercept minus 3 बोला था. अरिवा समय में? आय जोपाई ले बबाणू, उस्ते जोपाई ले. पुटारे बाणू! अच्छी योडी जोपें, का जे बाणू? लेख नॉर्मल पॉक्पाई पे, नॉर्मल फॉर्म, क्यास कोर नॉर्मल फॉर्म, कोज सांग दे, हाव ड़, नॉर्मल फॉर्म, आपे, लाइन, आता, नॉर्मल फॉर्म, लाइन चे एक्वेशन लिने सेटी, नॉर्मल फॉर्म चे वापर करना, करीक कसा करना, सिचुएशन के दिरी वेगड़ी आसन ना अधापन आपन लाइन से कि शिरीन चार पॉम सा वापर गेला चार पॉम कम्यों होते गा मनून हा दिला है यह चार पेक्षे वेगड़ी सिचुएशन आसन ना रे मं कोन सांगते नॉर्मल पॉम काया आसतो गार्ण कोन दो बागा है नॉर्मल पॉम सांगते ने आता पॉम्हारी तुम्हाला लाइन से एक मेशन लीचे बरबरेन लाइन कशी भी आसू शक्तिया लाइन कशी भी आसू शक्ति कि लाइन कशीवयाक्ति शक्ति कि जइक के पे समाई जեղ सकति जित मरत पर्रहत नार्लस। कि मारना नार्मल गत्राम्पला निक्राइचे नार्मल। कि यह लाइन बद आपले कही इत्माइक नहीं है पने यह लाइन चेक्विशन लिए इस लाइन के वारे में कुछ नहीं पता और हमें लाइन के लिखने तो फिर क्या पता है इस लाइन का औरी जिन से डिस्टन्स औरी जिन से इस लाइन का डिस्टन्स दिये रखा है स्मॉल पी आप डी भी बोल सकते हैं लिखे स्टैंडर्ड नोटेशन पी उसकिया गया है स्मॉल पी क्या है इस पॉइंट का इस लाइन से डिस्टन्स अब डिस्टन्स कैसे होता है किसी पॉइंट का लाइन से डिकुलर हो और दूसरी चीज़ दी है यह जो डिस्टन्स है यह जो डिस्टन्स है वो जो सेग्मेंट आ रहे है उसका inclination या फिर कह सकते हैं एंगल विध एकस दिया है जिसको बोला गया है उन्फा उसलोग इसको ठीका भी बोल सकते हैं अब बेटा इस लाइन का इक्वेशन लिखना है तो जो पुराने फॉर्म से हमारे या तो उसका इस्तमाल करेंगे या फिर कुछ ऐसा निकालने की है आसा नहीं हो तो मुझे आप बताईए क्या मैं एम पॉइंट का कोडिने लिख सकता हूं क्या लिखेंगे बेटा पॉलर कोडिनेट्स पॉलर को याद करो जितनी इंफॉर्मेशन है मतलब क्या इंफॉर्मेशन है कि ओरिजिन में से निकला हुआ एक सेग्मेंट है जिसका रोटेशन दे रठा एंगल तो क्या होता है आर कॉस थीटा कॉमा आर साइन थीटा पॉलर कोडिनेट्स तो यहां आर क्या है पी तो यहम का एक्स P sin ULFA R cos theta R sin theta यह हमको पॉद्न बिल गए विया लाइन का एक्वेशन था निकालना था लाइन के ओपर का एक पॉद्न बिल गए हमको अब क्या करना है अब हम करेंगे लाइन के ओपर कोई भी एक पॉईंट लेंगे A लोकस है लाइन लाइन के एक्वेशन लिकना है let any point on line B A having coordinate X, Y जाला का जाला slope of A M लिख सकते हो क्या slope of A M, क्या हैगा slope of A M Y minus P sin ULFA divided by X minus P cos ULFA कौन बताएगा मुझे slope of O M into slope of A M minus 1 slope of Dikular Lines multiplication of slope of Dikular Lines is minus 1 minus 1 तो भाईया slope of O M क्या है tan alpha inclination दिया है O M का inclination दिया है angle made Y O M with positive direction of X axis दिया है तो slope of O M क्या हो क्या है tan tan । क्या है । । । । कावल । । । अरे वो लक्षिर नारे विया याडा विल्वार करें चना द। अरे येना किती दा आंगल वनो लेला इंकलियाशन दिलेला ने तो inclinations दिलेला ने तो inclinations आसन तो of that inclination slope आसतो मेर्चा slope क्या दनारे slope of O M का जा दना tan tan alpha and slope of EF का आदेला y minus P sin alpha by x minus D possible sin alpha sin alpha मंजे इस इकोस तो minus 1 तो निखाए तो उन शक्त तरियाला y minus P sin alpha divided by x minus P cos alpha is equals to minus 1 by tan alpha हाथा सगल यह थोड़ा से वियो उस्ति लियाएथे equation of line इन नॉर्मल को आसनाव का देले करन लाइन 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 लाइक नॉर्मल है perpendicular है मंजे इक्वेशन आफ लाइन वे नॉर्मल इवन है लाइन की उपर को कुछ नहीं जिया नॉर्मल इवन है तो Y-Psin alphah divided by X-P cos alpha is equals to minus 1 by tan alpha तो सबको sin cos में कर लेते हैं यार standard form-juris line से लीद लिदा equation खाई आसले हों जयान दखाऊ पाट करें E is equal to minus cos alpha by sin alpha. मांत प्रोस मेंटिप्रिकेशन मेंगे विए. महें कायँ है हैं? Y sin alpha minus P sin skavira alpha. minus X cos alpha plus P cos skavira alpha. यह जू तोड लेंना. ज्याले जू जो जो जो? हाँ, है इनिकेटीव यह रही कडाना? X Cos Alpha Plus Y Sin Alpha Easy question, Y nege cada P Sin Square Alpha Plus P Cos Square Alpha X Cos Alpha Plus Y Sin Alpha P common निकल bracket में आला Sin Square Alpha Plus Cos Upper Alpha ये जर टंकल से दान वोल जे जर देखने इक्वेशन ओफ लाइन इन नॉर्मल फॉर्म यहाच मदे कायम आइदी आसेला पाईजे फुल्फा आणि पी जालू बगान्या काई दिलेल होता सुला दिला पक्त लाइन्स ओरीजिन बसुन दिस्टन्स आणि तेज़ दिस्टन्स एत्यन वनुलेल इंक्लिनेशन बस दोलस तो एक्षन वाइटा दसद रही ना एक्षन वाइटा सद राने रे ओ जाली ओ लए बत्तु दुख्टे द्रे बिच्छरे मरत रहे एकि वो खरत रहे लिए मलों जासे वाइट वाइट तुम्चे रान्या कड़ेल वास वाच्टे काय करता था आपने दो परेनी तुम्चे केमिसी चे लेक्षा दालें तुम्चे थक लेले आखर लेले माया आता ताले और काय का मुझे मन आई कि नीए एक ही दो उम्मीद की किरन है कि अ मैं अ कि लेले दुप्ते दभर काया तो है तो यह मोबाइल और के भगतनी बस अदना उबसे जिए वीडियो ते वीडिया सकाई भी मोबाइल चो आपर तुमीजे लेक्चर मोगे दासने तावड़ाच कर राज जेर तो मोबाइल आपको ना कबर का का त्यान भीले ठाको ये थे बरबरे का चला मंगे का दड़ने ये चामेदे पी कड़े सुमा लगाए रिक distance of line from line line from origin and alpha करते हैं मंगे का दड़ने equation of line in normal form मंगे पाच form है पका parametri form नहीं देने देने करते हैं ये पाच form है line का equation लिखने के लिए इनका इस्तमाल करना है और question जातर इसी exercise के उपर आएंगे आपके ठीक है आता exercise 3rd fall करेंगे ये लिवन ये पाइदे exercise 3rd fall करेंगे अपके आगेटा कल मिलते कल देखेंगो question